पेट्रोल-डीजल के दामों में आ सकती है कमी। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, मैं हूं अदिति, स्वागत करती हूं MP News के इस खास कार्यक्रम में आपका। जी हां, हाल ही में जो विधानसभा के शीतकालीन सत्र से पहले शिवराज कैबिनेट की बैठक हुई है, इसमें काफी सारे महत्वपूर्ण फैसले लिए गए, तमाम महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा की गई, लेकिन इसमें सबसे अहम पेट्रोल-डीजल रहा और ये कहा जा रहा है कि पेट्रोल-डीजल पर जो लगने वाला उपकर है वो हटाया जा सकता है। क्या है इस कैबिनेट बैठक से जुड़ी तमाम जानकारी जानेंगे हमारे संवाददाता नमन से। नमन, ये जो बैठक हुई है इसमें क्या तमाम महत्वपूर्ण मुद्दों पर निर्णय लिए गए हैं और ये जो पेट्रोल-डीजल के उपकर को लेकर पूरा मामला है इस पर क्या फैसला लिया गया है?
जी देखिए अदिति, मैं आपको बता दूं कि विधानसभा का जो शीतकालीन सत्र 28 तारीख से प्रारंभ होना है, उसके पहले आज कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक हुई है, जिसमें कई अहम मुद्दों पर जो है जो कई अहम प्रस्ताव थे उन पर जो है चर्चा यहाँ पर हुई है, जिसमें एक अहम प्रस्ताव था पेट्रोल और डीजल की लगातार जो बढ़ती कीमतें थीं उसको लेकर के, जिस पर कैबिनेट की बैठक जो बैठक थी उन्होंने निर्णय लिया है कि जो उपकर लगाया जाता था, जो कीमतों पर एक उपकर होता था उसके ऊपर एक जो उपकर लगाया जाता था वो अब यहाँ पर हटा दिया गया है। कुल मिलाकर के अब पेट्रोल और डीजल की जो वास्तविक कीमत है उसके ऊपर एक उपकर लगेगा, जिससे कहीं ना कहीं जनता को जो है राहत यहाँ पर मिलती हुई नजर आएगी। मैं आपको बता दूं, इस उपकर के हटने के बाद कहीं ना कहीं जो पेट्रोल और डीजल के दाम हैं उनमें जो है भारी हमें कमी देखने को मिल सकती है, जिसमें हम कहें कि पेट्रोल कहीं ना कहीं साढ़े चार रुपये तक कम हो सकता है, तो वहीं डीजल की बात करें तो डीजल भी तीन रुपये तक की कमी हमें डीजल के भाव में देखने को मिल सकती है।
नमन, जिस प्रकार से अब देखा गया इस कैबिनेट बैठक में जब पेट्रोल-डीजल के दामों को लेकर ये फैसला लिया गया है, क्योंकि अगर हम पिछले कुछ दिनों की बात करें, पिछले कुछ समय की बात करें तो लगातार आम जनता के द्वारा भी इस चीज का विरोध किया जा रहा था दामों को लेकर, दामों में बढ़ोतरी को लेकर, और जो विपक्षी पार्टियां हैं वो भी लगातार हमला बोल रही थी और इस चीज का विरोध कर रही थी कि इतना कभी महंगा पेट्रोल नहीं हुआ है और पहले जब कभी हुआ करता था तो शिवराज साइकिल पर उतर आते थे और अब इतना महंगा हो रहा है। तो क्या लगता है कि ये जो शिवराज कैबिनेट बैठक में ये फैसला लिया गया तो कहीं ना कहीं ये उसके ऊपर उसको थामने के लिए या उन सब जो कवायदे हैं उन पर विराम लगाने के लिए, या फिर इसके साथ ही जनता को सच में इससे कुछ राहत मिलती हुई नजर आएगी?
जी देखिए, निश्चित तौर पे मैं आपको बता दूं कि पिछले कुछ दिनों से लगातार जो है पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ती चली जा रही थी, उसका विरोध कहीं ना कहीं प्रदेश की जनता भी कर रही थी, कहीं ना कहीं विपक्ष यानी कांग्रेस भी जो है उस बढ़ती कीमतों को लेकर के आहत होकर के सड़क पर उतरा था। तो निरंतर जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ रही थी उससे कहीं ना कहीं प्रदेश सरकार को भी ये लगने लगा था कि जनता जो है अब वास्तविक रूप से परेशान है। चूंकि मैं आपको बता दूं कि देश भर की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश में जो टैक्स लगाए जाते हैं वो काफ़ी होते हैं। यदि हम अभी वर्तमान स्थितियों की बात करें तो पेट्रोल जो है नब्बे रुपए से ऊपर जाने लगा था, जो कहीं ना कहीं आम जनता की जेब पर एक तरह से भारी होने लगा था, जिसके बाद प्रदेश सरकार को ये बात समझ में आई और निश्चित तौर पे अब जो पेट्रोल-डीजल की कीमतें कम हुई है, इसका जो असर है वो भी हमें आने वाले दिनों में जो है बाजार में और लोगों की जेबों पर देखने को मिलेगा।
नमन, अब बिल्कुल ये तो देखने वाली बात होगी कि क्या सच में आम जनता को इससे राहत मिलती है या फिर ये सरकार का जो निर्णय है सिर्फ एक निर्णय बनकर ही रह जाता है। वैसे देखना काफी लाजमी होगा क्योंकि काफी समय से इस चीज का विरोध चल रहा था, इन दामों की जो बढ़ोतरी हो रही थी इसका काफी समय से विरोध चल रहा था। तो ये कहीं ना कहीं आम जनता के लिए एक सुखद खबर है कि अब पेट्रोल-डीजल के दामों में घटोतरी देखी जाएगी, यानी कि पेट्रोल-डीजल के दाम अब कम होंगे। जो भी तमाम अपडेट्स होंगी इस मुद्दे से जुड़ी हुई या फिर प्रदेश से जुड़ी हुई, हम आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे। बस आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए MP News.
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।